मैं ईश्टेदंगं बश्ट में आज हम पढ़ रहे मोरेवंस मैं चंद्रकुप्त मार्ये को हम में पढ़ा है लुए मेरे नहीं और अब आता है अशोख और अशोग में हम पढ़ रहे हैं अशो का धम्ह असोग ने 273 इसा पूर्व से लेकर के 232 इसा पूर्व तक सासर किया चंद्रकुप्त मौर्रे मौरवन्स का सस्थापक था चंद्रकुप्त मौर्रे के बाद सासक बना बिंदुसार और बिंदुसार के बाद सासक बना समराढ असोग जिसने 200 गुरहत्तर से 232 इसा पूर्ट तक सासर किया समराज असोक ने युद्ध की नीती का परत्याग करके कलिंग के युद्ध में जब उसने भीसंग नर संगहार को देखा तो कलिंग के युद्ध के पश्चाद उसने युद्ध की नीती का परत्याग करके धंब की नीटी को अपनाया तो आज हमारा कुष्टरा बठता है की असोक का धंब क्या है दूवेचल की जिए तो असोक का धंब में असोक के अभीलेखों मेंals also का ओलेक मिलता है असोक के धंब के थंब विद्वारों में मतभेद हैं तीप्र मतभेद हैं डॉक्टर फिलीट के अनुसार असोक का धम्म राज धर्म था डॉक्टर राधा कुमुद मुखर जी ने इसे मानव धर्म अत्वा विश्म धर्म माना है असोक का व्यक्तिगत धर्म बॉद्ध धर्म था परन्तु उसने अपनी प्रजा की नैतिक तथा आध्यात्मिक उन्नती के लिए कुछ नैतिक सिद्धान्तों का प्रचाल प्रसार किया जिनह सामुहिक रूप से असोक का धम्म कहा जाता है अब कुष्ण बंटा है कि धम्म क्या है धम्म क्या है तो सम्राठ असोक अपने दूसरे सिलाले में स्वयम से पूछता है कि कियम जो धम्मे अर्थाद धम्म क्या है फिर वह स्वयम ही उत्तर देता है कि उपासी नवे बहु कंथाने दयादान सचे सोचें मतलब उपासी नवे बहु कंथाने मतलब पाप हीत्दा बहु कल्याने बहु कल्यान मतलब बहुत लोगों का कल्यान और दयादान सत्थ और सुद्धी मतलब पाप रहे ठोकर पहु कल्यार करना, दया करना, दान देना, सच्चाई और पवित्रता का जीवन अपनाना यही धम है अब असोब के धम के सिधान्थ, असोब के धम के जो सिधान्थ है उनको दो भावों में बाट रहा है निर्देशात्मक सिध्धांद और निसेधात्मक सिध्धांद निर्देशात्मक जो सिध्धांद है उनमें सबसे पहले आता है सुस्रुसा मतला माता पिता गुरु और बड़े लोगों की अपने से बड़े लोगों की सेबा करना दूसरे नमबर पर आता है मार्दवम अर्थात समस्त जीवन युक्त प्राणियों से स्रेष्ट व्यवहार करना तीसरे नमबर पर आता है प्राणा नाम मतलब जीव जन्तुओं के प्रति अहिंसा की भावना रखना चोथे नमबर पर आता है संपर्ति पत्म अर्थात सत्यासि ओ dziक्षुओं ब्राम्मनों आस्रतों सेवकों और दींदुख्यों से स्रेष्ट विवहार करना और तान है अर्थात बृब्दो मित्रों सादू सादवियों और जभूरतमंदों के परती उदार ताकी नियुकिक हैं तो ये तो असोवक के धंके निजेरहातमक सिथा न हिंता है दूसरे नबर क्याता है निठूलिये तीसरे नबर प्याता है क्रोध मतलब क्रोध नहीं करना चौत प्याता है मान वहल एहंकार नहीं और पाँचफ वे नंबर पे आता है इर्षा में जलन ना करता किसी से इर्षा भी ज्टा निये दो थे थे असुक के धिखे निर्डेस आत्मक और निसेथ आत-मक स्ढ़त लांत को अब आता है धंब के असोब के धंब के अन्ड सिंद्धान जिन में सबसे पहले हैं धर्म असोब ने अपने धंब के अंतरगत इस बात पर मल दिया कि मनुस्य को ब्रह्मनों भिक्षुरों दीन दुखियों आधी को दान देना चाहिए तथा इनके साथ उधारता का विवहार करना चाहिए दूसरे नंबर प्राता है अहिंसा असोग ने अहिंसा के पालन पर मल दिया असोग ने के बद पर प्रतिवंद लगा दिया तथा हिंसात्म की अग्यों को बंद करना दिया तीसे नंबर पर आता है धंब मंगल असोग के अपसार मनुस्त को धर्म मंगल अर्था सच्चे रीती रिवायों का पालन करना चाहिए तथा पुत्र जन्म विवहा यात्रा आदी के अप असोग के धंब की विशीषता है कि असोग के धंब की क्या विशीषता है असोग का धंब मानमतावादी तथा सदाचार प्रधान धंब था जो जन्कल्यान की भावना से प्रेरित था असोक का धम सरव्यापक था जिसमें पसुपक्षियों, मनुस्यों, जल्चरों, आदी सभी जीवों के कल्यान के प्रती समर्पन का भाव मिलता है डॉक्टर राधा कुमुद मुखर जी के अनुसार असोक ने एक विश्व धर्म का प्रारुप प्रिस्तुत किया और इतिहास में ऐसा करने वाला वहें पहला व्यक्ति था तो ये था असोक का धम